प्यारे प्यारे साथियों नमस्कार। Gyansindhu Coaching Classes में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं आपका अपना साथी अरुणेश कुमार। आइए आज हम sadacharopdeshah पढ़ते हैं। पहला श्लोक इसका है, समगच्छध्वं संवदध्वं संवो मनांसि जानताम देवा भागम यथा पूर्वे संजानाना उपासते। समगच्छध्वं, सम माने साथ साथ और गच्छध्वम माने चलो, संवदध्वम साथ साथ बोलो, सम माने साथ साथ यानी मिलकर के, वह माने अपने, मनांसि माने मनों को, जानता माने जानो। साथ साथ चलो, साथ साथ बोलो, साथ साथ मिलकर अपने मनों को जानो। समजानता माने जानो। देवाभागम यथा पूर्वे संजानाना उपासते। संजानाना माने साथ साथ मिलकर जानते हुए, पूर्वे माने पहले, यथा माने जैसे, देवा माने देवतागण, भागम माने अपने भाग को, हिस्से को, या आप कह लीजिए अपने कर्तव्य कर्म के अंश को। तो यथा देवा पूर्वे भागम, यथा पूर्वे, पूर्वे माने पहले, यथा माने जैसे, देवा माने देवगण, भागम माने अपने भाग को, संजानानाम माने मिलकर जानते थे, <clears throat> अपने भाग को मिलकर अपने अपने जानते हुए, उपासते माने उपासना करते थे, उपासना करते थे मतलब कार्य करते थे, कर्म करते थे, उसी प्रकार तुम लोग भी करो। कहने का मतलब ये है कि साथ साथ बोलो, साथ साथ चलो, साथ साथ बोलो और साथ साथ वो माने अपने मनांस जानता मनो को जानो, यानी सब मिलने, यहाँ पर एकत्व स्थापित करने की बात की जा रही है कि साथ साथ चलो, साथ साथ बोलो और साथ साथ अपने मनों को जानो। यथा जैसे, देवा भागम, देवा माने देव, भागम माने भाग को, पूर्व माने पहले, जैसे देवतागण आपस में मिलकर मिलकर पहले के देवतागण, यथा पूर्व माने पहले के देवतागण आपस में मिलकर के संजानाना माने अपने अपने भाग को जानते हुए, उपासते माने उपासना करते थे, वैसे तुम लोग भी मिलजुल करके उपासना करो। ठीक है, अगला, कुर्वन्नेवेह कर्माणि जिजीविषेच्छतं समाः एवं त्वयि नान्यथे तो अस्ति न कर्म लिप्यते नरे। कुर्वन एव इहि, अब इसमें देखो कितने पार्ट हैं, एक तो हो गया कुर्वन, एक हो गया एव, एक हो गया इहि। कुर्वन माने करते हुए, ठीक है, कुर्वन माने करते हुए, क्री धातु में देखिए क्री धातु है यहां पर, क्री मतलब करते हुए करना, कुर्वन माने करते हुए, एव माने ही, इह माने इस संसार में, इह का मतलब क्या होता है इस संसार में, अपने कर्म करते हुए ही इस संसार में, इतने का मतलब ये है अपने कर्म करते हुए ही संसार में, कर्माणि माने कर्मों को, कर्माणि माने कर्मों को, कुर्वन माने करते हुए, एव माने ही, इस माने इस संसार में, इस संसार में अपने कर्मों को करते हुए ही, जिजीविषेत इच्छतम, जिजीविस इच्छतम समः, जिजीविस इच्छतम समः यानी सौ वर्ष तक जीने की इच्छा करें, सौ वर्ष तक जीने की इच्छा करें, समा माने सौ वर्षों तक, ठीक है, जिजीविस माने जीने की, इच्छतम माने इच्छा करें, समाह माने सौ वर्षों तक इस संसार में कर्म करते हुए ही। और कर्म भी कैसे होने चाहिए? शास्त्र संगत कर्म, शास्त्र के अनुकूल कर्म होने चाहिए। ये नहीं है कि शास्त्रों में जो बताया गया है उसके विपरीत आचरण करें, नहीं, शास्त्रानुकूल कर्म करते हुए इस संसार में मनुष्य को ही को क्या है, सौ वर्ष तक जीने की इच्छा करनी चाहिए। अब आप सोच रहे हैं हम कर रहे हैं बुरे काम और सौ वर्ष तक जीवित रहेंगे, अरे बिल्कुल नहीं भैया, बात ये बताई जा रही ना इस श्लोक में, इसमें बताई जा रही है कि कुर्वन एव इह कर्माणि, इह माने इस संसार में, कर्माणि माने कर्मों को, कुर्वन माने करते हुए ही, जिजीविसे जिजीविस माने जीने की इच्छा, इच्छतम माने इच्छा करनी चाहिए, समाह माने सौ वर्षों तक, ठीक है, यानी इस संसार में शास्त्रानुकूल कर्म करते हुए ही सौ वर्ष तक जीने की इच्छा करनी चाहिए। एवं तोई न अन्यथे तो अस्ति न कर्म लिप्यते नरे। इस एवं माने इस प्रकार या इससे, तोई माने तुम्हारे लिए, ना माने नहीं, अन्यथो अस्ति अलग कोई उपाय नहीं है, अलग कोई उपाय नहीं है। तो एवं माने इस प्रकार, तोई माने तुम। अब यहां पर तोई का अर्थ मनुष्य को बताया गया, इस प्रकार मनुष्य ना अन्यथे अन्यथा इतः अस्ति, अन्यथे तो अस्ति का मतलब होता ना अन्य थे तो अस्ति माने इससे अलग कोई उपाय नहीं है, इससे अलग कोई उपाय नहीं है। न कर्म लिप्यते नरे, और जो न कर्म, कर्म माने कर्मों में लिप्त नहीं रहता है, न न कर्म लिप्यते नरे, अन्य कर्मों में लिप्त नहीं होता है। यानी इस प्रकार कर्म करते हुए मनुष्य, एवं तोई माने, एवं माने होता है इस प्रकार, एवं माने इस प्रकार, तोई माने तुम, तुम माने मनुष्य, हे मनुष्य इस प्रकार कर्म करते हुए न कर्म लिप्यते नरे, नर माने मनुष्य कर्मों में लिप्त नहीं होता है, न अन्यथे तो अस्ति, और इससे अलग कोई उपाय नहीं है। न अन्यथा इतः अस्ति, न अन्यथा इतः अस्ति, इतः माने यहां पर, अन्यथा माने अन्य दूसरा, अस्ति माने है, यहां पर कोई दूसरा उपाय नहीं है। न अन्य थे तो अस्ति, यहां पर कोई दूसरा उपाय नहीं है। न कर्म लिप्यते नरे, जो मनुष्य होता है इस प्रकार कर्मों में लिप्त नहीं होता है। न कर्म लिप्यते नरे, मनुष्य कर्मों में लिप्त नहीं होता है। एवं तो इस प्रकार, ठीक है, तुम इस प्रकार, तुम यानी इस प्रकार मनुष्य जो होता है कर्म करने से अपने कर, अन्य कर्मों में लिप्त नहीं होता है। बात समझ में आई? एक बार फिर से हम पढ़ा देते हैं आपको। ये आपको यहां पर आकर Gyansindhu Coaching Classes पे आपने ट्यून इन किया है, यहां आने के बाद आपको अगर प्रॉब्लम हो गई तो मुझे प्रॉब्लम बहुत बड़ी हो सकती है, इस, इसलिए एक बार और समझिए। कुर्वन एव इह कर्माणि, कुर्वन माने करते हुए, एव माने ही, इह माने संसार में, कर्माणि माने कर्मों को, जिजीविषेच्छतम समाह, सौ वर्षों तक जीने की इच्छा करनी चाहिए। जिजीविष माने इच्छा करनी चाहिए, इच्छतम माने इच्छा करनी चाहिए, जिजीविष माने जीने की, समाह माने सौ वर्षों तक। एवं तो इस प्रकार मनुष्य, तोई माने मनुष्य, तुम, तुम, तोई माने तुम्हारा, तुम, ना अन्य तो तुम्हारे लिए, तो माने तुम्हारे लिए, अन्य तो अन्य ना अन्य थे तो अस्ति, दूसरा कोई उपाय नहीं है। और ना कर्म लिप्यते नरे, इस प्रकार मनुष्य कर्मों में लिप्त भी नहीं होता है। आगे देखिए तीसरा श्लोक कह रहा है, मधुमन में निष्क्रमणम मधुमन में परायणम वाचा वदामि मधुमद भूयासम मधु सदृशः। <clears throat> कहने का मतलब ये है, मधुमत में, मधुमन में नहीं है, मधुमत में है, क्योंकि ये जो मधुमत का ता है ना, हम एक बार फिर से समझा दे रहे हैं, मधुमत उबिएगा नहीं, मधुमत में, तो ये जो ये जो ता है ना, अनुस्वार से यही परस्वर्ण हो जाता है, तो ता का ना हो जाता है, इसलिए मधुमन में हो गया। तो मधुमत में माधुर्य युक्त हो, मधुमत माने मधुर हो, में माने मेरी, मेरा, मेरी, कुछ कह सकते हो। मधुमत में मेरा मधुर हो, निष्क्रमणम, निष्क्रमणम का अर्थ होता है निकट जाना, निष्क्रमणम माने बोले तो निकट जाना। मधुमत में निष्क्रमणम, मेरा मधुमत हो, मीठा हो, मधुर हो, निष्क्रमणम निकट जाना। और मधुमत में मेरा मधुर हो, मीठा हो, मेरा क्या परायणम, परायणम माने दूर जाना, मेरा निकट जाना मधुमत हो, मेरा दूर जाना मधुमत हो, मधुमत माने माधुर्य युक्त हो, मधुर हो, मधुरता से पूर्ण हो। तो मधुमत में निष्क्रमणम, मेरा निकट जाना मधुर हो, और मधुमत में परायणम, मेरा दूर जाना मधुर हो। समझ में आया? वाचा वदामि, बोलो वाचा वदामि, वाचा वदामि, वाचा वदामि, वाणी से मधुर बोलूं, वाचा वदामि, वाणी से मधुर बोलूं, बोलो वाचा वदामि, वाणी से मधुर बोलूं। और मधुमत भूयासम, मधुमत भूयासम, मधुमत भूयासम।
तो वाचा वदामि मधुमत, वाचा वदामि मधुमत, मैं वाणी से, वाचा माने वाणी से, वदाम माने बोलूं, मधुमत माने मीठा, मैं वाणी से मधुर बोलूं, मैं वाणी से मधुर बोलूं। और भूयासम माने हो जाऊं, भूयासम माने भू माने होना, तो भूयासम माने मैं हो जाऊं, मधु सदृश अर्थात मैं मधुर देखने वाला हो जाऊं, मधु सदृश हो जाऊं, मधुरूप हो जाऊं। एक बार फिर से देखिए, यहाँ Gyansindhu Coaching Classes पे आपको दिक्कत नहीं होनी चाहिए। आप कमेंट करिएगा कैसा लग रहा है आपको। मधुमत में निष्क्रमणम, मेरा निकट जाना मधुर हो, मधुमत में परायणम, मेरा दूर जाना, मेरा मतलब दूर जाना भी क्या हो, मधुमत हो, मधुर हो, माधुर्य से युक्त हो। वाचा वदामि मधुमत, मैं मधुर वाणी बोलूं, भूयासम माने मैं हो जाऊं, मधु सदृश मधुरूप, मधुरूप मैं हो जाऊं, मधुर रूप मैं हो जाऊं, मीठे रूप वाला हो जाऊं। आगे देखो चौथा, आचारात लभते ही आयु आचारा लभन्ते श्रियम, आचारात कीर्तिमाप्नोति पुरुषा प्रेत्य चैहि च। अब देखो आचारात माने आचरण से, आचारात बोले आचरण से, लभते माने प्राप्त करता है, आचारात लभते आचरण से प्राप्त करता है। आचारात माने आचार आचरण से, आचारात माने आचरण से, वृक्षात माने वृक्ष से, रामात माने राम से, ग्रामात माने ग्राम से, तो वही है आचारात माने आचरण से। आचरण से ही माने क्योंकि, और ही माने ही भी होता है, तो आचरण से ही ही आयु आचारात लभन्ते श्रियम। अब देखो यहां का विच्छेद मैं कर देता हूं इतने का, तो यहां होगा ही और फिर आयु यण संधि से हो यण संधि से हो जाएगा आयु, फिर रा आयु विसर्ग लगेगा, फिर आचारात हो जाएगा। ठीक है, ठीक है, समझ में आया? हाँ, ही आयु आचारात लभन्ते श्रियम, आचरण से ही लभन्ते आयु, आचरण से मनुष्य दीर्घायु प्राप्त करता है। और आचारात लभन्ते श्रियम, आचारान लभते श्रियम, और आचरण से ही श्रियम माने होता है लक्ष्मी, धन, भोग्य पदार्थ, तो आचरण से ही मनुष्य धन को प्राप्त करता है। और फिर आचारात कीर्तिम आपनोति, आचरण से ही कीर्तिम माने यश को, आपनोति माने प्राप्त करता है, पुरुषा माने पुरुष, प्रेत्य, और प्रेत्य माने मृत्यु के पश्चात यानी परलोक में, चा माने और, इह माने इस लोक में, चा माने और, और इस लोक में, परलोक में और इस लोक में सदाचरण से मनुष्य दीर्घ आयु प्राप्त करता है, और सदाचरण से ही मनुष्य लक्ष्मी को प्राप्त करता है।
और सदाचरण से ही संसार में तथा परलोक में यश की प्राप्ति करता है। इस बात को आप यहां से पुष्ट कीजिए। फिर से एक बार देखिए, आचारात लभते ही आयु, आचरण से ही मनुष्य आयु यानी दीर्घायु को प्राप्त करता है। और आचारात लभते श्रियम, और आचरण से ही लक्ष्मी को, धन को प्राप्त करता है। और आचारात कीर्तिमाप्नोति, आचरण से ही मनुष्य कीर्ति को प्राप्त करता है। पुरुषा माने पुरुष यानी मनुष्य, प्रेत्य माने परलोक में, इहचा और इस लोक में। अब चेह आपको कठिन पड़ रहा होगा तो चेह का विच्छेद होगा चा इहि, चा माने और, इह माने इस लोक में, ठीक है। अब तो कोई दिक्कत नहीं, चा माने और, ठीक है। पांचवा, ये नास्तिका निष्क्रिया च गुरुशास्त्रतिलंघिनाः अधर्मज्ञा दुराचारः ते भवन्ति गतायुषः। ये नास्तिका जो नास्तिक है, अब नास्तिक बोले तो एथीस्ट, और एथीस्ट बोले तो जो ईश्वर में विश्वास नहीं रखता है, a person who is not believe in God, जो आदमी जो आदमी ईश्वर में विश्वास नहीं रखता उसको नास्तिक बोलते हैं। तो ये नास्तिका, ये माने जो, नास्तिका माने नास्तिक, निष्क्रिया और निष्क्रिय है, जो नास्तिक है, और निष्क्रिय माने आलसी है, जो नास्तिक है, जो आलसी है। और गुरुशास्त्र अतिलंघना, गुरुशास्त्र अतिलंघना माने गुरु एवं शास्त्रों की आज्ञा का आज्ञा करने वाले, ठीक है, आज्ञा <clears throat> गुरु और शास्त्रों की आज्ञा का अतिलंघना माने उल्लंघन करने वाले, गुरु शास्त्र अतिलंघना, गुरु शास्त्र का अतिलंघन करने वाले, उल्लंघन करने वाले, अधर्मज्ञा, और जो अधर्मज्ञ हैं, अधर्म को करने वाले हैं, अधर्म को जानने वाले हैं, यानी धर्म से रहित हैं, और दुराचार दुराचार और दुराचरण वाले होते हैं। ते, ते लिखा ना यहाँ, इसी में ते लिखा है, इसी में ते, दुराचारः ते, दुराचारः ते, ठीक है। जब दुराचारः में विसर्ग लगता है और तान मिलता है तो दुराचारः चारस्ते हो जाता है, तो दुराचारा ते, दुराचरण वाले होते हैं, ते माने वह, भवंती माने होते हैं, गतायुषा, गतायुषा माने मरे हुए के समान, क्षीण आयु वाले, कम आयु वाले, माइनस आयु वाले, माइनस एज वाले, ये नास्तिका निष्क्रियाश्चा, जो लोग नास्तिक होते हैं, जो निष्क्रिय होते हैं, जो नास्तिक होते हैं, जो आलसी होते हैं, और गुरुओं के, गुरु के, गुरु तथा शास्त्र का उल्लंघन करने वाले होते हैं, अधर्मज्ञ होते हैं, दुराचारी होते हैं, वे गतायुषा होते हैं। अर्थात गतायुषा का मतलब क्या होता है? क्षीण आयु वाले होते हैं, माइनस आयु वाले होते हैं, यानी कि बहुत ही कम उम्र वाले, मरे हुए के समान होते हैं। आगे देखिए, एक विद्यार्थी की बात यहां पर की जा रही है कि विद्यार्थी को क्या होना चाहिए। ब्राह्मे मुहूर्ते बुद्धेत, अब विद्यार्थी नहीं बल्कि प्रत्येक मनुष्य को ब्राह्मे मुहूर्ते बुद्धेत, ब्राह्मे मुहूर्ते ब्रह्म मुहूर्त में, अब चार बजे के टाइम को मतलब प्रातःकालीन चार बजे का टाइम, ब्राह्मे मुहूर्ते ब्रह्म मुहूर्त में बुद्धेत, जागना चाहिए। ब्रह्म मुहूर्त में क्या करना चाहिए? जागना चाहिए। <clears throat> ब्रह्म मुहूर्त में बुद्धेत माने जागना चाहिए, धर्मार्थौ धर्म और अर्थ के लिए, धर्म और अर्थ की, अर्थ माने धन, धर्म और धन के चानुचिंतित चिंतन करना चाहिए। धर्म और अर्थ का चिंतन, देखो चिंता और चिंतन में बड़ा अंतर है। धर्म और अर्थ की चिंता करनी चाहिए यानी चिंतन करनी चाहिए, चिंता नहीं, चिंता तो मूर्ख लोग करते हैं, चिंतन करो, चिंतन विचार। धर्म और अर्थ यानी धर्म और धन का चिंतन करना चाहिए कि धन भी आ जाए और धर्म भी ना जाए, ऐसा काम हो। तो मनुष्य को ब्रह्म मुहूर्त में उठना चाहिए, जागना चाहिए और धर्म और अर्थ की का चिंतन करना चाहिए। और उत्थायाचाचम्य, उत्थाय आचम्य, उत्थाय माने उठकर, आचम्य माने कुल्ला करके, कुल्ला जानते हो, आचमन करके, वही आचमन करके मुंह हाथ धो करके, तो उत्थाय माने उठ करके, आचमन माने आचमन करके, तिष्ठेत माने बैठ जाना चाहिए पूर्वा संध्या, पूर्व संध्या के लिए। पूर्वा संध्या मतलब प्रातःकालीन संध्या के। देखो संध्या का समय दो टाइम होता है, एक तो ब्रह्म मुहूर्त सूर्य सूर्योदय से थोड़ा सा पहले और एक सूर्योदय सूर्यास्त के थोड़ा सा पहले, मतलब सूर्यास्त के टाइम। तो दो संध्याएं होती हैं, सुबह वाली और शाम वाली, दो संध्या होती हैं। ठीक है, संध्या का मतलब अगर एक प्रकार से देखा जाए तो सम माने भली भांति, ध्यान माने ध्यान रखने वाली बात, जहां पे भली भांति ध्यान किया जाता है वही संध्या होती है यार। बाकी तो संध्या माने रात समझ, कोई शाम समझता है, कोई कुछ इवनिंग वगैरह। ठीक है, तो आपकी बात है। देखिए मैं शाब्दिक अर्थ तोड़ के बता रहा हूं यूं ही। तो उत्थाया और उत्था, उठा माने उठ करके, आचम्य माने आचमन करके, तिष्ठेत माने बैठ जाना चाहिए, पूर्वा माने पूर्व, संध्या माने संध्या के लिए, कृतांजलि, कृतांजलि माने हाथ जोड़कर, कृतांजलि माने हाथ जोड़कर, बोलो कृतांजलि माने हाथ जोड़कर। एक बार आप भी मोबाइल लेके बैठे हैं तो बोलिए कृतांजलि मतलब हाथ जोड़कर, कमेंट बॉक्स में लिखिए कृतांजलि हाथ जोड़कर। तो ब्रह्म मुहूर्त, एक मनुष्य को ब्रह्म मुहूर्त में जागना चाहिए, धर्म और अर्थ का चिंतन करना चाहिए, उठ करके आचमन करके बैठ जाना चाहिए। किसके लिए? पूर्व संध्या के लिए हाथ जोड़कर बैठ जाना चाहिए। ठीक है। अक्रोधनः, अक्रोधनः सत्यवादी च भूतानामभिहिंसकः अनसूयः अजिम्मश्च शतं वर्षाणि जीवति। अक्रोधनः, अक्रोधनः, अक्रोधना जानते हो? क्रोध न करने वाला, सत्यवादी चा और सत्य बोलने वाला, क्रोध न करने वाला और सत्य बोलने वाला, भूतानाम अविहिंसकः, भूतानाम माने प्राणियों, अविहिंसिका हिंसा न करने वाला, जीवों की, भूतानाम प्राणियों की, जीवों की हिंसा न करने वाला, क्रोध रहित गुस्सा न करने वाला, सत्यवादी चा और सत्य बोलने वाला, भूतानाम अभिहिंसका प्राणियों की हिंसा न करने वाला, अनसूयः, अनुसुईया जानते हैं आप? अनसूया माने क्या होता है? जलन न करने वाला, जलन न करने वाला, निंदा न करने वाला। अनुसुईया माने निंदा होता है, ठीक है, निंदा न करने वाला। असूया माने निंदा और अनुसुईया माने न करने वाला, <coughs> निंदा न करने वाला। अजिम्हा चा, अजिम्हा चा माने कुटिलता से रहित। जिम, जिम्हा माने होता है टेढ़ा, खराब। अजिम्हा टेढ़ा यानी कि कुटिलता से रहित, टेढ़ेपन से रहित। शतम माने सैकड़ों, वर्षाण माने वर्ष तक, शतम माने सौ, सैकड़ों नहीं सौ। शतम वर्षाणि जीवती, सौ वर्षों तक जीवित रहता है। एक बार फिर से समझिए, क्रोध न करने वाला, सत्यवादी, प्राणियों के प्रति अहिंसक यानी प्राणियों के प्रति हिंसा न करने वाला, अनसूया निंदा न करने वाला, अजिम्मश्च कुटिलता से रहित, शतम वर्षाणि जीवत, सौ वर्षों तक जीवित रहता है। बारह श्लोक हैं, पढ़ते रहिए। <clears throat> हाँ ठीक है, आठवां देखिए। अकीर्तिम विनयो हन्ति हन्त्य अनर्थम पराक्रमः हन्ति नित्यम क्षमा क्रोधम आचारो हन्ति अलक्षणम। अकीर्तिम, अकीर्ति जानते हो? विनयो विनम्रता, हंति माने मारती है, विनम्रता अपयश का नाश कर। उल्टा पढ़ेंगे भैया, संस्कृत है, उल्टा पढ़िए। अकीर्तिम विनयो हंति, विनय अकीर्ति का नष्ट करती है। अकीर्ति माने अपयश, विनय माने विनम्रता, हंति माने मारती है या नष्ट करती है। तो विनम्रता अपकीर्ति को, अपयश को नष्ट करती है। और हंति अनर्थम पराक्रमः, और जो पराक्रम है, पराक्रम जो है वो अनर्थ को, हंति माने नष्ट करता है। पराक्रम आपत्ति को, अनर्थ को नष्ट करता है। और हंति नित्यम क्षमा क्रोधम आचारो हंति अलक्षणम। हंति नित्यम क्षमा, क्षमा माने जानते हो, क्षमा जिसको क्षमा कर दिया जाए, माफी। तो हंति नित्यम क्षमा क्रोधम, क्रोधम क्षमा माने क्षमा, क्रोधम माने क्रोध को, नित्यम माने नित्य प्रति, हंति माने नष्ट करती है। क्षमा हमेशा क्रोध को नष्ट करती है। और आचारो हंति अलक्षणम, और अलक्षण को सदाचार नष्ट कर देता है। अलक्षण माने होता है दोष, समस्त दोषों को सदाचार आचारो हंति आचरण नष्ट कर देता है अलक्षणम, अलक्षण को। अकीर्तिम विनयो हंति, विनय यानी विनम्रता अकीर्ति को नष्ट कर देती है और अनर्थ को पराक्रम नष्ट कर देता है। क्षमा क्रोध को नष्ट कर देती है नित्य प्रति, और सदाचार अलक्षण को यानी कि बुरे कर्मों को नष्ट कर देता है।
अब आगे देखिए, ये तो बढ़िया श्लोक सभी जानते होंगे। अभिवादनशीलस्य नित्यं वृद्धोपसेविनः चत्वारि तस्य वर्धन्ते आयुर्विद्या यशोबलम। अभिवादनशीलस्य माने प्रणाम करने वालों की, अभिवादनशीलस्य माने प्रणाम करने वालों की, अभिवादनशीलस्य प्रणाम करने वालों की, और नित्यम माने नित्य प्रति वृद्धा उपसेविनः, वृद्धा उपसेविनः बड़े बूढ़ों की सेवा करने वालों की। थोड़ा सा गला खराब है यार। हाँ, वृद्धो उपसेविनः बड़े बूढ़ों के, बड़े बूढ़ों की सेवा करने वालों की। चत्वारि माने चार चीजें, तस्य माने उनकी, वर्धन्ते माने बढ़ जाती हैं, आयु विद्या यश और बल, आयु विद्या यश और बल। यानी कहने का मतलब यह है अपने से बड़ों को प्रणाम करने वाले यानी सम्मान करने वाले तथा सदैव वृद्धों की सेवा करने वालों की चार चीजें आयु विद्या यश और बल में वृद्धि होती है, हमेशा वृद्धि होती है। <coughs> आगे देखिए, बहुत ही अच्छा श्लोक है। व्रतम यतनेन संरक्षेद वित्तमायाति याति चाक्षीणो वित्तसः क्षीणो व्रतस्तु हतो हतः। व्रतम माने चरित्र की, यत्नेन माने यत्न पूर्वक, संरक्षेद माने रक्षा करनी चाहिए, वित्तम माने धन, आयाति माने आता है, याति चा माने और चला जाता है, धन तो आता है और चला जाता है। व्रतम माने चरित्र, यत्नेन माने यत्न पूर्वक, संरक्षेद माने रक्षा करनी चाहिए, क्योंकि वित्तम माने धन, आयाति माने आता है, याति चा और चला जाता है। अक्षीणो वित्ततः, अक्षीणो वित्ततः क्षीणो व्रत व्रततस्तु हतो हता, मतलब अक्षीणो वित्ततः, क्योंकि धन से हीन मनुष्य दीन नहीं होता है। वित्त, वित्तता माने धन से, क्षीणो माने हीन, अक्षीणो माने अक्षीण होता है। और व्रततः तु और चरित्र से हीन, हतो हतः मरे हुए के समान होता है। व्रततः तु हतो हतः, हता माने मरे हुए के समान। फिर से समझिए, अक्षीणो वित्ततः क्षीणो, अक्षीणो वित्ततः क्षीणो, धन से क्षीण अक्षीण होता है। वित्ततः क्षीणो माने धन से क्षीण, अक्षीणो अक्षीण होता है, मतलब धन से क्षीण माने धन से हीन व्यक्ति धन से हीन व्यक्ति क्या होता है? दीन नहीं होता है, क्षीण नहीं होता, कमजोर नहीं होता है। और वृत्तः तु हतो, और चरित्र से क्षीण, हतो माने मरा हुआ, जिसका चरित्र खत्म हो गया हो, चरित्रहीन, वृत्तः तु हतो, और चरित्रहीन हतः, हतः माने मरे हुए के समान होता है। देखो बात यह है, आप एक बार फिर से समझिए, मुझे लगता है आप नहीं समझ पाए, ऐसा मुझे अनुभव हुआ। देखो पहला तो सब व्रतम यत्नेन संरक्षेत, चरित्र की यत्नपूर्वक सुरक्षा करनी चाहिए। वित्तम आयात यात चा, धन आता और चला जाता है। अक्षीणो वित्ततः क्षीणो, अब देखो ये चीज आपको अलग पढ़नी, वित्ततः क्षीणो, धन से क्षीण, अक्षीणो माने दीन नहीं होता है, क्षीण नहीं होता है। जो धन से क्षीण है, जो धन से हीन है, वो इतना हीन नहीं होता है। और व्रत्ता तु हतो, हतो माने हीन, और व्रत्ता माने चरित्र से, तू माने तो, चरित्र से हीन तो हतः मरे हुए के समान होता है। सत्येन रक्षते धर्मो, सत्येन माने सत्य के द्वारा या सत्य से, रक्षते माने रक्षा होती है, धर्म माने धर्म की, सत्य के द्वारा धर्म की रक्षा की जाती है। और विद्या योगेन रक्षते, विद्या की रक्षा योग के द्वारा होती है। योग माने जानते हो, योगाभ्यास कह लो। विद्या जब तक योग नहीं करेंगे आप, विद्या का योगाभ्यास नहीं करेंगे तो उसकी रक्षा नहीं होगी। अभ्यास करना बंद, अभ्यास ने विद्या, अभ्यास से ही विद्या होती है। तो सत्येन रक्षते धर्मो, सत्य से धर्म की रक्षा होती है। और विद्या योगेन रक्षते, योग से विद्या की रक्षा होती है। मृजया रक्षते रूपम, मृजया माने साफ सफाई, मृजया माने मांजना, साफ सफाई रखना, ठीक है। मृजया, मृजया माने स्वच्छता से रक्षते रूपम, रूप की रक्षा होती है। और कुलम वृत्तेन रक्षते, कुलम माने परिवार की, वृत्तेन माने चरित्र से, रक्षते माने रक्षा की जा सकती है, रक्षा होती है। आगे देखिए, श्रूयताम धर्म सर्वस्वं श्रुत्वा चापि अवधार्यताम आत्मनः प्रतिकूलानि परेशान न समाचरेत। अंतिम और बहुत ही मीठा श्लोक है, जरा अपने कानों को ध्यान लगाकर सुनिएगा कि श्रूयताम धर्म सर्वस्वम, श्रूयताम माने सुनना चाहिए, धर्म सर्वस्वम माने धर्म के सर्वस्व को, सर्व, सर्वस्व माने सार, सारांश, धर्म के सार को सुनना चाहिए। श्रुत्वा और सुन करके भी, चा माने और, अपि माने भी, चा माने और, अपि माने भी, अवधार्यताम माने धारण करें। अब देखिए चा है, अपि है, और अवधार्यताम है, ठीक है, अवधार्यताम दीर्घ संधि है, तो यहाँ पे यण संधि है और यहाँ पे दीर्घ संधि है। चा माने और, अपि माने भी, अवधार्यताम माने धारण करना चाहिए। धर्म के सर्वस्व को सुने, धर्म के सर्वस्व को सुनकर के, श्रुत्वा माने सुनकर के, चाप अवधार्यताम और मन में धारण करें। आत्मनः माने अपने, प्रतिकूलानि माने स्वयं के प्रति जो प्रतिकूल हो, प्रतिकूल माने उल्टा हो, आत्मनः प्रतिकूलानि जो अपने लिए प्रतिकूल हो, अपने लिए खराब हो, अपने लिए अनुकूल न हो, परेशान माने दूसरों के साथ न समाचरित नहीं करना चाहिए। समाचरित माने आचरण करना चाहिए, ना माने नहीं। जो अपने प्रतिकूल हो वो दूसरों के प्रति आचरण नहीं करना चाहिए। श्रूयताम माने सुनना चाहिए, धर्म सर्वस्वम धर्म के सार को श्रुत्वा सुन करके चापि दौरे धारताम और धारण करना चाहिए। और आत्मना प्रतिकूलान जो अपने प्रतिकूल हो, जो अपने कि अपने लिए खराब हो, परेशान न समाचरित वो दूसरों के लिए भी आचरण नहीं करना चाहिए। हम जानते हैं हम कांटे बोएंगे तो हमारे चुभेंगे तो दर्द होगा। अब ये बात हम जान गए कि दर्द होगा तो हम क्यों दूसरों के लिए कांटे बोए, है ना। बात यही यहां पर की गई है। अब आज आपका ये लेसन यहीं पर समाप्त होता है। तो बच्चों, हम आप सभी से बहुत बहुत नमस्कार के साथ, प्रणाम के साथ विदा लेते हैं। मिलते हैं अगले पार्ट के साथ। अब तब तक आप कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा कि हमारी परिश्रम का क्या आप पर प्रभाव पड़ रहा है। बहुत बहुत धन्यवाद जुड़ने के लिए।